नमस्कार, Market Times TV में आपका स्वागत है। मैं हूँ सुरेश मनचंदा। सोमवार का दिन, हफ्ते के कारोबार का पहला दिन और दिनांक है आज 19 फरवरी। और आज लहसुन की खबर Market Times TV पर अमेरिका और चीन के बाजारों से। आप कहेंगे भारत के लहसुन के कारोबारियों, किसानों और निर्यातकों के लिए खबर आज अमेरिका और चीन से क्यों? बिल्कुल इसका सीधा सीधा जो खबर का इंपैक्ट है, जो खबर का असर है, वो आपकी जेब से जुड़ा हुआ है, आपके मुनाफे से, आपके फायदे से जुड़ा हुआ है। अब इसका फायदा आपको कैसे होगा, इस पूरी रिपोर्ट में आप जानिए मेरे साथ, यानी कि सुरेश मनचंदा के साथ। सबसे पहले अमेरिका की संसद में चीन से आयात होने वाले लहसुन के मुद्दे पर बात करते हैं। चीन की संसद में अमेरिका के फ्लोरिडा के जो सीनेटर रिक स्कॉट, जी हां, फ्लोरिडा के सेनेटर हैं, यानी कि वहां के सांसद हैं रिक स्कॉट, इन्होंने चीन से आयात होने वाले लहसुन पर और चीन पर गंभीर आरोप लगाए हैं। पार्लियामेंट में उन्होंने, अमेरिका की पार्लियामेंट में यह कहा है कि चीन से आयात होने वाला लहसुन अमेरिका के लिए एक थ्रेट है। एक बहुत बड़ी चेतावनी उन्होंने दी है कि चीन से आयात होने वाला जो लहसुन है वो अमेरिका की सुरक्षा के अंदर एक बहुत बड़ी सेंध है। और वो कैसे है ये मैं अब आपको बताने जा रहा हूं, और इसका फायदा भारत को कैसे मिलेगा, भारतीय लहसुन उत्पादकों को कैसे मिलेगा। <coughs> इसमें मैं आपको बता दूं, उन्होंने यह कहा है कि अमेरिका को तुरंत चीन से आयात होने वाले लहसुन को बैन कर देना चाहिए। जी, तुरंत बैन कर देना चाहिए। तो अगर बैन कर दिया जाएगा तो खरीदार कहां आएगा? भारत के पास आएगा। अब आप कहेंगे कि अमेरिका में लहसुन का मुद्दा उठा, उससे भारतीय किसानों को क्या फायदा होगा? आपको बता दें कि अगर अमेरिका चीन से लहसुन लेना बंद कर देता है तो उसकी सीधी मांग, उसकी सीधी डिमांड भारत पे आएगी, भारतीय बाजारों में आएगी। और भारत चूंकि विश्व का दूसरा बड़ा लहसुन का उत्पादक देश है चीन के बाद और निर्यातक है, इसलिए भारत का बाजार उसके लिए खुलेगा।
हाल ही में हमने देखा है कि लेटिन अमेरिका से Garlic फ्लेक्स की ताजा डिमांड निकल करके आई, जिससे भारतीय बाजारों में लहसुन की अच्छी खासी कीमतें देखने को मिली और भारतीय फ्लेक्स बाजार जो है, जो सौ रुपए प्रति किलो पर कारोबार कर रहा था, वो भी बढ़ करके 110 115 रुपए प्रति किलो पर पहुंच गया। इससे एक उम्मीद जगी है कि अमेरिका का जो रुख है वो भारतीय लहसुन बाजार की तरफ आ सकता है। अमेरिकी सेनेट ने चीन पर गंभीर आरोप लगाते हुए कहा है कि चीन में लहसुन की पैदावार गटर की गंदगी से की जा रही है, जिसे अमेरिकी लोगों को बीमार करने की यह साजिश हो सकती है। यह देश की सुरक्षा के लिए एक खतरा है। यह हम नहीं कह रहे, यह मार्केट टाइम्स नहीं कह रहा, यह सेनेट कह रहा है, अमेरिका का सेनेट, फ्लोरिडा का सेनेट रिक स्कॉट कह रहा है। और चीन दुनिया का सबसे बड़ा उत्पादक देश है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और चीन करीब 230 लाख टन लहसुन की अकेला सालाना पैदावार करता है, जो कि विश्व का पिचहत्तर फीसद उत्पादन है। यानी पूरी दुनिया के अंदर जितना लहसुन उत्पादन होता है उसका पिचहत्तर प्रतिशत केवल चीन उत्पादित करता है और मैक्सिमम चाइना का ही एक्सपोर्ट अमेरिका को लैंड करता है। भारत का जो उत्पादन है वो 33 लाख मीट्रिक टन के आसपास का है। पहली बार ऐसा है जब भारत का एक्सपोर्ट वो 60 लाख मीट्रिक टन को पार करके गया है। और 2024-25, जी हां, अभी तो एक महीना पड़ा है 23-24 के सेशन को, अभी वो जो एक्सपोर्ट के फिगर्स हैं और बढ़ेंगे। 24-25 को भी लेकर के जो उम्मीदें इस समय पर लगाई जा रही हैं और मार्केट टाइम्स टीवी के पास में जो डाटा इस समय पर आया है उसको देखते हुए मार्केट टाइम्स टीवी ये निश्चित कर सकता है कि इस साल भी आपका जो निर्यात है लहसुन का वो बढ़ने वाला है और उसके अंदर इजाफा देखने को मिलेगा। अगर अमेरिका का लहसुन बाजार भारत के लिए खुलता है तो भारतीय लहसुन विश्व में अपना डंका बजाएगा और कीमतों में एक बार फिर बेहतरीन तेजी देखने को मिलेगी। रिपोर्ट पसंद आई हो तो निश्चित तौर के ऊपर हम यही आपसे निवेदन करेंगे कि आप इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को और आपको लहसुन से जुड़ी और दूसरी फसलों से जुड़ी ताजा जानकारी मार्केट टाइम्स टीवी के ऊपर मुहैया हो और आपको तुरंत उसकी इंफॉर्मेशन पहुंचे, नोटिफिकेशन पहुंचे, तो दिख रहे बेल बटन को भी आप दबाना ना भूलें।
अगले वीडियो में मैं आपके साथ में फिगर्स के साथ आऊंगा कि कितने कंटेनर्स, हालांकि जो अभी मेरे पास जो ताजा जानकारी है उसके मुताबिक 2000 कंटेनर, जी हां, जो पिछले साल 300 कंटेनर थे, इस साल मार्च खत्म होते तक 2000 कंटेनर से ज्यादा माल लहसुन का एक्सपोर्ट हो चुका होगा, क्योंकि अभी तक 1500 कंटेनर के आसपास लहसुन का एक्सपोर्ट कंटेनर्स का हो चुका है और अभी तकरीबन 500 कंटेनर्स जो हैं उसका निर्यात अभी होना शेष है। अगले साल 24-25 के कितने ऑर्डर्स यहां पर हैं और कौन से देशों से ये ऑर्डर निकल करके आने वाले हैं, ये मैं आपको अगले वीडियो में बताने जा रहा हूं। और ताजा जानकारी के लिए एक बार फिर से निवेदन, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।